मार्टिन लूथर किंग जूनियर का जन्म 15 जनवरी सन उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका के अटलांटा में हुआ था। वे अमेरिका के एक पादरी, एक्टिविस्ट और अफ्रीकी अमेरिकी नागरिक अधिकारों के संघर्ष के प्रमुख नेता थे। उन्हें अमेरिका का गांधी भी कहा जाता था। Martin Luther King Junior Mahatma Gandhi के अहिंसा के सिद्धांत से बहुत प्रभावित थे। अमेरिका के रंगभेदी समाज में बदलाव लाने के लिए उन्होंने भी इसी को अपनाया जैसे गांधी जी ने भारत को आज़ाद करने के लिए अपनाया था। मैं आपके सामने मार्टिन लूथर किंग जूनियर का प्रसिद्ध भाषण अहिंसा और प्रेम का सिद्धांत प्रस्तुत कर रहा हूँ। अहिंसात्मक विरोध न केवल बाहरी शारीरिक हिंसा का परिहार करता है, अपितु हमें आत्मिक हिंसा से भी बचाए रखता है। प्रेम का सिद्धांत अहिंसा के केंद्र में स्थित है। मनुष्य की गरिमा के लिए संघर्ष करने में लगे संसार के उत्पीड़ित लोगों को अपने भीतर करवाहट नहीं आने देनी चाहिए, ना ही उन्हें नफरत के अभियान में लिप्त होना चाहिए। नफरत और कटुता के साथ प्रतिकार करने से संसार में नफरत बढ़ाने के अलावा और कुछ नहीं होगा। जिंदगी की राह पर चलते हुए हम में इतनी समझ और नैतिकता तो होनी ही चाहिए जिससे नफरत की श्रृंखला टूट जाए। अपने जीवन के केंद्र में प्रेम की नीति व्यक्त करके ऐसा किया जा सकता है। मार्टिन लूथर किंग जूनियर का यह प्रसिद्ध स्पीच आपने सुना, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप इस चैनल Behtarlife को अवश्य सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।